दोस्तों, अगर आप भी RAJASTHAN और हैदराबाद के बीच रोमांचक मैच को देखकर खुश हैं तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, RAJASTHAN के खिलाफ हैदराबाद को मिली जीत के बाद भारतीय महिला खिलाड़ियों ने दिया बड़ा बयान, कह दिया कुछ ऐसा जिसे सुनकर आप भी दंग रह जाएंगे। जी हां दोस्तों, RAJASTHAN और हैदराबाद के बीच खेले गए रोमांचक मैच में हैदराबाद की टीम को जीत मिली है, जिसके बाद भारतीय महिला खिलाड़ियों का बयान सामने आया। इस दौरान स्मृति मंधाना, हरमनप्रीत कौर से लेकर शेफाली वर्मा, मिताली राज ने एक ऐसा बयान हैदराबाद की जीत के बाद जारी किया जिसको सुनकर आपको अपने कानों पर यकीन कर पाना मुश्किल होगा। तो आखिरकार हैदराबाद की जीत के बाद भारतीय महिला खिलाड़ियों ने क्या कहा ये तो हम आपको बताएंगे ही, लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है Bhuvneshwar kumar, Natarajan और कमिंस में कौन महान तेज गेंदबाज है? कमेंट में जरूर बताइए। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, RAJASTHAN और हैदराबाद के बीच खेले गए इस मैच में हैदराबाद की टीम को अपने घर पर एक रनों से शानदार जीत मिल गई। इस मैच में हैदराबाद की टीम ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करते हुए travis head के अंठावन, नीतीश रेड्डी के नाबाद अठहत्तर और हेनरिक क्लासन के बयालीस रनों के दम पर दो सौ एक रन तीन विकेट के नुकसान पर बना दिए। वहीं इसका पीछा करते हुए RAJASTHAN की टीम यशस्वी जायसवाल के सड़सठ रन और riyanparag के सतहत्तर रनों के दम पर दो सौ रन सात विकेट के नुकसान पर बनाई। इस दौरान गेंदबाजी में RAJASTHAN की तरफ से आवेश खान ने दो और संदीप शर्मा ने एक विकेट लिए। वहीं हैदराबाद की टीम की तरफ से नटराजन और कप्तान कमिंस ने दो दो विकेट लिए। वहीं Bhuvneshwar kumar ने सर्वाधिक तीन विकेट लिए और मैन ऑफ the match का अवार्ड हासिल किया, जिसके बाद भारतीय महिला खिलाड़ियों ने हैरान कर देने वाला बयान दिया, जिसमें मिताली राज ने बयान देते हुए कहा कि हैदराबाद की टीम को इस मैच के अंदर मिली जीत को देखकर मैं काफी ज्यादा खुश हूं, क्योंकि इस मैच के अंदर हैदराबाद की टीम की लगातार कमजोरी दिखाई दे रही है। उनकी गेंदबाजी ने मैच में हैदराबाद की टीम को जीत दिलाई है। इस मैच के अंदर Bhuvneshwar kumar, कमिंस और नटराजन तीनों ने अच्छी गेंदबाजी की, जिसके चलते इस मैच में हैदराबाद की टीम को बड़ी जीत मिली। इसके अलावा उन्होंने कहा कि RAJASTHAN की टीम ने इस मैच में अच्छा गेंदबाजी और बल्लेबाजी करने का प्रयास किया, लेकिन हैदराबाद की टीम ने इस मैच के अंदर RAJASTHAN से काफी ज्यादा अच्छा प्रदर्शन दिखाया, जो बताता है कि हैदराबाद की टीम इस आईपीएल में अलग अपने रंग में दिखाई दे रही है। तो वहीं शेफाली वर्मा ने बयान देते हुए कहा कि RAJASTHAN की टीम की तरफ से इस मैच के अंदर यशस्वी जायसवाल और riyanparag पर आपकी शानदार बल्लेबाजी देखने को मिली, वहीं आवेश खान की शानदार गेंदबाजी देखने को मिली, लेकिन इन तीनों के अच्छे प्रदर्शन के बावजूद RAJASTHAN की टीम को जीत नहीं मिली है, जो कि बताता है कि हैदराबाद की टीम के पास इस समय काफी ज्यादा अच्छे खिलाड़ी मौजूद हैं। इसके अलावा उन्होंने कहा कि हैदराबाद की टीम ने इस मैच के अंदर अच्छा प्रदर्शन करके दिखाया। हैदराबाद की टीम की तरफ से सभी खिलाड़ियों ने आज दिखा दिया कि अगर ये टीम जीत दर्ज करने के उद्देश्य से मैदान पर उतरेगी तो किसी भी टीम को उनके खिलाफ जीत दर्ज करने का मौका बिल्कुल भी नहीं मिल पाएगा। तो वहीं हरमनप्रीत कौर ने बयान देते हुए कहा कि RAJASTHAN की टीम को इस मैच के अंदर हैदराबाद के खिलाफ बड़ी हार का सामना करना पड़ा है। हैदराबाद की टीम के लिए इस मैच में जीत दर्ज करना काफी ज्यादा जरूरी था, क्योंकि हैदराबाद की टीम लगातार दो मैच हार चुकी है। ऐसे में हार की हैट्रिक से बचने के लिए उनका अच्छा प्रदर्शन करना जरूरी था, जो आज करके उन्होंने दिखा दिया। इसके अलावा उन्होंने कहा कि इस मैच में RAJASTHAN की टीम की तरफ से सभी खिलाड़ी अच्छा प्रदर्शन करते दिखाई नहीं दिए।
अगर सभी खिलाड़ी अच्छा प्रदर्शन करते दिखाई देते तो इस मैच में RAJASTHAN की टीम को जीत मिल सकती थी, लेकिन आज हैदराबाद की टीम के खिलाड़ियों ने बेहतरीन प्रदर्शन करते हुए शानदार जीत दर्ज की। तो वहीं स्मृति मंधाना ने बयान देते हुए कहा कि RAJASTHAN और हैदराबाद के बीच खेले गए इस मैच में RAJASTHAN के खिलाफ जो प्रदर्शन हैदराबाद की टीम की तरफ से नीतीश रेड्डी और travis head ने करके दिखाया उसकी तारीफ होनी चाहिए, क्योंकि उनकी अच्छी बल्लेबाजी के चलते इतना बड़ा स्कोर हैदराबाद ने खड़ा कर दिया, जिसको अंत में हेनरिक क्लासेन और भी ज्यादा मजबूती दिलाने का काम किए। इसके अलावा उन्होंने कहा कि बल्लेबाजी के बाद गेंदबाजी में नटराजन और patcumminst ने शानदार गेंदबाजी की है, लेकिन Bhuvneshwar kumar ने जिस तरीके से पहले ओवर में RAJASTHAN की टीम को दो मुख्य बल्लेबाजों को पवेलियन का रास्ता दिखाया, उसके चलते इस मैच में हैदराबाद की टीम को जीत दर्ज करने का मौका भी मिला है। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है इस मैच में RAJASTHAN की टीम की हार का मुख्य कारण क्या रहा? कमेंट में जरूर बताइए।
दोस्तों, आईपीएल का सबसे जबरदस्त मुकाबला राजीव गांधी इंटरनेशनल स्टेडियम में हैदराबाद और RAJASTHAN रॉयल्स के बीच खेला गया। इस मुकाबले में हैदराबाद ने टॉस जीता और पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया और RAJASTHAN को गेंदबाजी करने के लिए आमंत्रित किया। हैदराबाद की तरफ से ओपनिंग की शुरुआत करने मैदान पर travis head के साथ अभिषेक शर्मा आए। वहीं RAJASTHAN की तरफ से पहला ओवर लेकर आए टीम के सबसे खतरनाक तेज गेंदबाज ट्रेंट बोल्ट। इनका स्वागत travis head ने पहली गेंद पर शानदार चौका लगाकर किया। हैदराबाद का स्कोर पहले ओवर में केवल छह रन बन पाया। दूसरा ओवर लेकर आए RAJASTHAN की तरफ से रविचंद्रन अश्विन। इनका स्वागत अभिषेक शर्मा ने दूसरी ही गेंद पर शानदार छक्का लगाकर किया, लेकिन उसके बाद अश्विन ने बेहतरीन गेंदबाजी की। दो ओवर में हैदराबाद का स्कोर चौदह रन बन पाया। RAJASTHAN की तरफ से तीसरा ओवर लेकर आए एक बार फिर ट्रेंट बोल्ट। इनका स्वागत इस बार travis head ने दूसरी गेंद पर शानदार चौका लगाकर किया और अपनी टीम के स्कोर को आगे बढ़ाया, लेकिन उसके बाद बोल्ट ने बल्लेबाजों को खूब परेशान किया, केवल तीन रन दिए। हैदराबाद का स्कोर तीन ओवर में इक्कीस रन बन पाया। तभी तक ये मुकाबला बराबरी पर चल रहा था। RAJASTHAN की तरफ से चौथा ओवर लेकर आए एक बार फिर अश्विन। इस ओवर में अश्विन ने अपनी फिरकी से बल्लेबाजों को खूब परेशान किया। अभिषेक शर्मा को उनकी गेंद बिल्कुल भी समझ नहीं आ रही थी और दोनों बल्लेबाजों ने इस ओवर में केवल चार रन बना दिए, जिसके कारण हैदराबाद का स्कोर चार ओवर में केवल पच्चीस रन बन पाया। टीम की शुरुआत बेहद धीमी हुई। RAJASTHAN के लिए पांचवां ओवर लेकर आए टीम के बेहतरीन गेंदबाज आवेश खान और आते ही उन्होंने अपना शिकार अभिषेक शर्मा को बनाकर अपनी टीम को पहली सफलता केवल पच्चीस रनों के स्कोर पर दिलवा दी। अभिषेक शर्मा अपनी टीम के लिए नौ गेंद पर बारह रन बनाकर पवेलियन लौट गए और हैदराबाद को पहला झटका लग गया, लेकिन travis head मैदान पर अभी भी टिके हुए थे। उनका साथ देने के लिए अब नए बल्लेबाज अनमोल प्रीत सिंह आ चुके थे। इन दोनों बल्लेबाजों के कंधों पर टीम की पूरी जिम्मेदारी आ चुकी थी।
मैदान पर अनमोल आते ही आवेश खान की चौथी गेंद पर खतरनाक चौका लगाकर अपना खाता खोला, टीम का स्कोर को आगे बढ़ाया। वहीं आवेश खान की अंतिम गेंद पर travis head ने जोरदार चौका लगाकर अपनी टीम के स्कोर को पांच ओवर में पैंतीस रनों तक एक विकेट पर पहुंचाया। RAJASTHAN रॉयल्स को एक बार फिर विकेट की तलाश थी और बॉलिंग स्पीड में बदलाव करते हुए कप्तान sanju samson ने गेंद अपनी टीम के स्टार गेंदबाज संदीप शर्मा को थमाई और संदीप शर्मा आते ही पहली गेंद पर अपना शिकार अनमोल प्रीत सिंह को बना लिए और हैदराबाद को दूसरा झटका देकर पैंतीस रनों के स्कोर पर कमर तोड़ दी। अनमोलप्रीत सिंह कुछ खास नहीं कर पाए, केवल पांच रन बनाकर पवेलियन की शोभा बढ़ाने चले गए। हैदराबाद की पारी इस मैच में डगमगाती हुई नजर आ रही थी, लेकिन अब travis head का साथ देने के लिए मैदान पर नीतीश रेड्डी आ चुके थे। इन दोनों खिलाड़ियों के कंधों पर टीम की पूरी जिम्मेदारी आ चुकी थी। हैदराबाद का स्कोर पावर प्ले के छह ओवर में केवल सैंतीस रन दो विकेट पर बन पाया। इन दोनों बल्लेबाजों ने मिलकर धीरे धीरे अपनी टीम के स्कोर को आगे बढ़ाया और पारी को संभाला और अपनी टीम के स्कोर को नौ ओवर में पचास रनों के पार पहुंचाया। वहीं travis head अपने अर्धशतक के करीब आ गए। ये अकेले टीम को संभाल रहे थे। देखते ही देखते उन्होंने अपना अर्धशतक केवल अड़तीस गेंद पर ठोक दिया। नीतीश रेड्डी का भी बल्ला खूब दहाड़ रहा था। दोनों बल्लेबाजों ने मिलकर पचास रनों से अधिक की साझेदारी बना ली और अपनी टीम के स्कोर को बारह ओवर में ही सौ रनों के पार पहुंचा दिया। टीम के लिए तेरहवां ओवर लेकर आए yuzvendrachahal के ओवर में नीतीश रेड्डी ने दो खतरनाक छक्के और दो चौके जड़कर इक्कीस रन बटोर लिए और अपनी टीम को तेरह ओवर में एक सौ तेरह रनों तक पहुंचा दिया। इसके बाद भी दोनों खिलाड़ी रुके नहीं, अपना प्रचंड रूप दिखाना शुरू कर दिया। टीम के स्कोर को तेजी से आगे बढ़ाने लगे, लेकिन तभी टीम के लिए पंद्रहवां ओवर लेकर आए आवेश खान। इनका स्वागत travis head ने पहली गेंद पर शानदार छक्का लगाकर किया, लेकिन इस छक्के का बदला लेते हुए आवेश खान ने अपने ओवर की चौथी गेंद पर हेड को क्लीन बोल्ड कर पवेलियन का रास्ता दिखा दिया और अपनी टीम को तीसरी सफलता एक सौ इकतीस रनों के स्कोर पर दिला दी। हैदराबाद को बहुत बड़ा झटका लग गया। travis head अट्ठावन रन बनाकर पवेलियन लौट गए। अब मैदान पर नीतीश रेड्डी का साथ देने हेनरी क्लासेन आ चुके थे। वहीं नीतीश रेड्डी ने अपना तूफानी अर्धशतक भी ठोक दिया। RAJASTHAN की तरफ से एक बार फिर सत्रहवां ओवर लेकर आए yuzvendrachahal। इस ओवर में हेनरी क्लासेन ने उनकी जमकर कुटाई कर दी। लगातार दो गेंद पर दो छक्के जड़ दिए और अपनी टीम को डेढ़ सौ रनों के पार पहुंचा दिया। इसके बाद भी दोनों खिलाड़ियों का बल्ला रुका नहीं, एक के बाद एक कई चौके छक्के लगाए और अपनी टीम के स्कोर को अठारह ओवर में एक सौ चौहत्तर रनों तक तीन विकेट पर ही पहुंचा दिया और इन दोनों खिलाड़ियों के बीच पचास रनों से अधिक की साझेदारी हो गई। हैदराबाद का स्कोर दो सौ की तरफ बढ़ रहा था। टीम के लिए उन्नीसवां ओवर लेकर आए बोल्ट। इस ओवर में हैदराबाद के बल्लेबाजों ने बारह रन बटोरकर अपनी टीम को उन्नीस ओवर में एक सौ छियासी रनों तक पहुंचा दिया। अंतिम ओवर RAJASTHAN के लिए लेकर आए संदीप शर्मा बेहद ही खतरनाक गेंदबाजी का नजारा दिखाया, लेकिन हेनरी क्लासेन ने इस ओवर से पंद्रह रन बटोरकर RAJASTHAN के सामने दो सौ एक रनों का पहाड़ जैसा लक्ष्य खड़ा कर दिया।
RAJASTHAN को यह लक्ष्य हासिल करना इतना आसान नहीं था। टीम की तरफ से ओपनिंग की शुरुआत करने मैदान पर जॉस बटलर के साथ यशस्वी जायसवाल आए। वहीं हैदराबाद के लिए पहले ओवर लेकर आए Bhuvneshwar kumar और आते ही उन्होंने अपने ओवर की दूसरी गेंद पर अपना शिकार जॉस बटलर को बनाकर अपनी टीम को पहली सफलता केवल एक रन के स्कोर पर दिला दी। जॉस बटलर बिना खाता खोले पवेलियन लौट गए। इसके बाद अपनी टीम को संभालने के लिए मैदान पर खुद कप्तान sanju samson आए। इन दोनों बल्लेबाजों के कंधों पर टीम की पूरी जिम्मेदारी आ चुकी थी, लेकिन sanju samson भी Bhuvneshwar kumar की घातक इन स्विंग के आगे मैदान पर टिक नहीं सके। बिना खाता खोले वो भी पवेलियन लौट गए। RAJASTHAN रॉयल्स को एक रनों के स्कोर पर दूसरा झटका लग गया। रन से ज्यादा विकेट गिर चुके थे। एक छोर पर यशस्वी जायसवाल मैदान पर टिके हुए थे तो वहीं दूसरी तरफ टीम पत्तों की तरह बिखर रही थी। अब मैदान पर जायसवाल का साथ देने के लिए टीम के स्टार बल्लेबाज riyanparag आ चुके थे। एक ओवर में RAJASTHAN का स्कोर केवल एक रन दो विकेट पर बन पाया था।